किष्णा जय नारायन नमस्तार आप से बहुत बहुत स्वागत करता हूं निवीशिस करिक्रम में इसका नाम है कल्याड मस्तु और हमारा चैनल जिसका नाम कल्याड मस्तु जोतिस हंस्था इसके माध्यन से मैं आचार प्रमोद मिस्रा आज बताऊंगा आपको मूलांग के बा इसके माध्यन से आज मूलांग एक के बारे में मैं आपको बता हूँ कि मूलांग का एक क्या होता है मूलांग एक बर्स 2019 में क्या सुपता लेकर आया है किस बात से आपको साधान रहना है क्या नहीं करना है और क्या करना है किस बात पर विशेज ध्यान रतना है इस बारे मे मैं आख़ बताने वाला हूँ साधान हो जाई यह सुने के लिए प्राणाख करते हैं कि जिन ब्यक्विध्यों का जन्म एक दस उन्नीस और अठाईस तारिव को हुआ है उनका मूलांक एक होता है अब मूलांग एक के लिए ये दुर्व जो है उनीज का जो वर्स है बहुत ही अच्छा है और ये लोग इस वर्स में बहुत अच्छे सफलता प्राफ करने वाले हैं नवकरी ब्योसाय के उस्तरप्राप करने वाले हैं सिथ्था में बड़ी उपनप्रियां भी लाने वाले हैं इस बर्स में आर्थी छेत्र में मजबूत रहेंगे लोग नवकरी में सफलता मिलने वाली है और इसके अलावा स्वाथ भी इनका अच्छा नहींगा अब अगर ध्यान दिया जाए कि अगर पिष्टे कुछ सालों में कोई काम या कोई भी चीज़े इनकी आटक रही थी रुक रही थी वो भी इस साल में हो जाएंगी और किसी प्रगार की कोई कष्टमनाईयों का सामना अगर आप कर रहे थे तो प्रभुक्रिपासे वो कष्टमनाईयां भी आपकी निकलने वाली है हाँ संतान की तरफ से कोई विश्यस अच्छा समाचार भी मिल सकता है अपको पति पत्नी का जीवन अच्छा रहे गा लेकिं कुछ गर्थ फहिमियों को ले करके आपस ने कुछ कड़वाहट आ सकती है इसमें सामधानी की जरूरत है सामंजस की जरूरत है समझदारी की कि इसमें अपने जीवन को इस्त्र बनाने के लिए जीवन को शुद्र बनाने के लिए अपने लक्ष पर आपको ध्यान दे रहा हुगा जितनी बाते मैं बताएं कि आप ऐसा करेंगे जो लोग मतेंद्री कंप्यूटर या संपक्ति के समंधित कुछ कार्य करने वाले हैं ल सितंबर और अप्टूबर का महिना कुछ मध्यन स्रेडी में होने वाला है तो समय लाकर के सफलता प्राप करने के लिए बहुत धैले और कड़ी मिहनत की आवस्कता है सारे चीज़े आपको प्राप्त होंगी ध्यान रहे कि आप लोग फ्रसा मुरांग एक वाले लोग छोड़ा आलसी कई बार हो जाते हैं और आलस की वज़े से बहुत अच्छी जो चीज़े प्राप्त होने वाले होती हैं या प्राप्त हों उप्राप्त नहीं कर बाते हैं वैसे सूरी का सम्मन है इस अंग से इसलिए जीवन में बहुत अच्छा पद प्राप करते हैं अच्छी प्रतिरिष्ठा प्राप करते हैं अच्छा मार्ग प्राप करते हैं लेकित आलस से त्याग में अब मैं आपको एक बताना है आला हूं कि आपको क्या आवश्यक है करने क कि आप पूरे बर्ष वसे मादा पिता का Shambhalbei को न चाहिए तो कि पूरे बर्ष, पिता जी को प्रढाम के लगर करके उनका आश्य बाद अपने श्षिर पर ले गर करके आप निकले अपने कारे में सफल तावरा प्त रहें गहां हाँ, आचरण पर विशेश ध्यान अतना है, क्या नहीं करना है इस बारे मेदाने वालाओ, अपने करेक्टर पर ध्यान अतने हुए, आचरण पर ध्यान अतने हुए, कोई सा कदम न बढ़ाएं, जिससे आपके परिवार का, आपका अपमान को, विशेश अवधानी दतनी आपके लिए भागसाली रंग, सुनेरा रंग है, भागसाली तिथी जो है हर महीने की, एक, दो, तीन, नो, तरस, ग्यारा, बारा, अठारा और अठाईस, ये बड़ी सुथ तिथी आपके लिए है, भागसाली दिन कोई सा है, मन में जिक्यासत आपके अंदर आगी होगी, तो भागसाली दिन मताने वाला हो रविवार, शोमवार और ब्रस्तिवार, यानि गुरुवार, ये भागसाली दिन है, तुपाई का करना आपको, अगर आप एक मुखी रुद्राज पहनते हैं, तो हर रविवार को, उस रुद्राज को, शहद में डाल करके, और फिक आपके हथेवी में, जो सूरी का अस्थान है, ये पॉइंट होता है, सूरी के अस्थान पर, ये सूरी परवत पर, आप केसर का तिलग जरूर लगाएं, प्रत दिन लगाते हैं, तो बहुत सी बात हैं, और प्रत दिन नहीं रगाते हैं, तो रविवार को ये तिलग आप ज